तो चलिए, इस टॉपिक में भी हमने अभी तक जो भी कुछ सीख लिया है, उसके बेसिस पे देख लेते हैं ये concept test. Are you ready for a challenge? सवाल ये है, The interaction which does not promote co-evolution is Option A, mutualism Option B, amensalism Option C, commensalism या फिर Option D, none of the above यहां हम वीडियो को थोड़ी देर के लिए pause कर देते हैं तब तक सभी सवाल को अच्छे से पढ़ कर समझ ले, इसके options को भी read कर ले और आपको इन में से जो भी सही जवाब लग रहा है, उसे आप अपनी notebook में note कर ले तो जो सही जवाब है, वो है option C, यानि की commensalism commensalism एक type का interaction रहता है, जहां पर जो दो organisms होते हैं, वो associate करते हैं जिसमें से एक को benefit मिलता है और दूसरा हमेशा neutral रहता है, लेकिन ये कभी भी co-evolve नहीं करते तो यहां पर सही जवाब रहेगा option C